नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि क्लोपिवास AP टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, क्लोपिवास AP टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और क्लोपिवास AP टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि क्लोपिवास AP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में क्लोपिवा के अंदर सौर्ट कमपोजीशन एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल होता है। एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल दोनों ही दवाईयां एंटिप्लेटलेट जग प्लास की दवा है, जो खून को पतला करती है और शरीर की नसों में खून के ठक्के बनने से रोकने में मदद करती है प्लोपिवास AP टैबलेट खून को पतला रखती है जिसकी वज़स से दिल का दौरा और लक्वा लगने का जोखिम कम हो जाता है जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दोरा या लगवा लग चुका है। ऐसे व्यक्तियों में आगे दिल के दोरे या लगवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्तर क्लोपिवास AP टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिवास वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की क्लोपिवास AP टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। क्लोपिवास AP टैबलेट खून को पतला करती हैं, जिसकी वज़से कोई चोट लगने के बाद ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। अगर आप क्लोपिवास AP टैबलेट को ले रहे हैं और आपको अगर ज्यादा चोट लग गई है, तो आपको तुरंत ही नजदी की हॉस्पिटल में जाना चाहिए, ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके। वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में क्लोपिवास AP टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में क्लोपिवास AP टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, नाक से खून आना, दस्त, बधजमी, सीने में जलन, शरीर में ठकान, पेट में दर्ध, पेट में ब्लीडिंग और सिरदर्ध हो सकता है। क्लोपिवास AP टैबलेट की वजह से अन्य साइड इफेक्स भी पॉसिबल है। अगर आपको क्लोपिवास AP टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि क्लोपिवास AP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में क्लोपिवास AP टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। व्यक्ति की कोई सर्जरी होने वाली है या दान्त निकलवाना है। तो ऐसी स्थिती में डॉक्टर सर्जरी करने से या दान्त निकालने से एक से लेकर दो सप्ताह पहले क्लोपिवास AP टैबलेट को रोकने की सला दे सकता है। इसलिए यदि आपकी सरजरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको क्लोपिवास AP टैबलेट के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्लोपिवास AP टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। क्लोपिवास AP टैबलेट को सुबह साथ बजे ही लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए क्लोपिवास AP टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोपिवास AP टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्लोपिवास AP टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते झाल